राष्ट्री स्वेंग से वक्संग के नित्री तुमे पोश्ट कोविड सेंटर का श्रवारंब समासे भी डाक्टर एके सिंगने किया। वोस्ट कोवीड पुनरावास केंद्र के अंत्रगत कुरुना से हस्पिटल में ठीक हुए लोगों को देख बाल ती जाएगी, यहाँ पर ठीक हुए Rs. कुरुना के मरीज अपने श्वास को ऊर्ठ करेंगी। पोश्ट कोविड पुनरवास केंद्र का अरंब संग की जिला संचालक डाक्टर एके सिंग ने भारत माता के चित पर पुस्पार्चन करके किया इस असर पर संग के विवाग प्रचारा का जीत निकाहा कि कोरुणा में कम आक्सीजन लेवल वाले मरीजों से अस्पिटाल में बेड भरे रहें जिसको देखती है फैसला लिया गया कि अब कम आक्सीजन वाले मरीजों को पोश्ट कोविड उन रवास केंद्र में बढ़ती किया जाएगा जिससे कि कोरुणा से गंबी रुप से बीमार मरीजों के लिए हस्पिटल में बेड बढ़ाये जाएंगे और इ इशुल के सिवा प्रदान करेंगे इसमें डाक्टर एके सिंग डाक्टर जेपी सिंग डाक्टर पावन सिंग डाक्टर पसेख पांडे सुनिल सुपाटी डाक्टर जितेंदी सिंग आधि प्रमुक है इसके साथ ही नर्स्टिंग स्टाप भी मौजूद रहेंगे संग के सीनियर कारकरता गिरिस को इस सेंटर के संचालों के जिम्मिदारी दी गई है मरीजों के जोजन और काड़े को भी पूरी चिंदा होगी और पूरी बिवस्ता की जाएगी सुल्दानपूर से टीवी इंडिया एक्टिन से ब्यूर प्रमुख सुजीक कुमार रिपोर्ट अरुन कुमार से अरुन कुमार से इसका उद्देश ने देखी अभी जो इस समय कोविट की महामारी फैली हुई है कोविट से ठीक होने के बाद काफी लोग समाज में ऐसे आते हैं जिनकों की सांस की परिशानिया है जिनकों की एंजाइटी है ना प्रकार की परिशानिया है अभी पल्स देख चलने लगता है तो ऐसे किसेज में एक पुनरवास केंदर की जो ग्योस्ता करी गई है सिवाभारती के माध्यम से सुल्तानपूर राश्ची स्वाइन सिवाख संग के द्वारा उसका उद्देश ही है कि जो कोविट के बाद परिशान है उनको परिशानियों से निजार दिलाने यह तब तक चलेगा जब तक कि महामारी से जूजते वे लोग बिलकुल ठीक नहीं हो जाएंगे लंबे समय तक चलानी की हो जाएंगे